पंजाब बी जे पी के महासचिव सुभाष शर्मा जी इस वक्त मेरे साथ हैं। सर, जिस तरीके से लगातार नवजोत सिंह सिद्धू की बात करें, पंजाब मॉडल की बात करते हैं, दूसरी तरफ केजरीवाल साहब की बात करें, वो कहते हैं कि हम लगातार गारंटी देंगे, गारंटी पे गारंटी दे रहे हैं। अगर हम बात करें तीनों पार्टियों की, पंजाब लोक कांग्रेस, संयुक्त शिरोमणि अकाली दल और बी जे पी की, इस पर भी नजरें कहीं ना कहीं जनता की टिकी है कि उनका मैनिफेस्टो कैसा होगा और कब तक आएगा।
हमारा जो भी घोषणा पत्र है, संकल्प पत्र है, बिल्कुल तैयार है और इसी हफ्ते हम उसको जारी करेंगे।
किस तरीके का रहेगा सर और इसको तैयार करने में कितना समय लगा, क्योंकि आप भी मेंबर हो?
हमने लगभग पिछले ढाई महीने से इस काम में लगे हुए थे और पंजाब के हर वर्ग को हमने अप्रोच किया है, हर वर्ग से हमने बात की है, उनकी क्या आशाएं हैं, हमसे क्या अपेक्षाएं हैं, किस तरह का वो गवर्नेंस चाहते हैं। तो जनता की सलाह पर उनसे विचार करके हमारा ये घोषणा पत्र आ रहा है।
कितना समय लगा सर सभी वर्ग के लोगों से?
ढाई ढाई महीने की ये पूरी एक्सरसाइज थी। हमारी सोलह लोगों की टीम थी और अलग अलग हिस्सों में अलग अलग वर्गों से हमने लंबी बैठकें करके कुछ ने लिखित सुझाव दिए, कुछ ने मिल के अपनी बात बताई, उन सबको हमने रिकॉर्ड किया, फिर उन सब पर हमने आपस में बहुत सारी मीटिंग्स की और वो करके हमारा ड्राफ्ट अब रेडी हुआ है, इसी हफ्ते जनता के सामने आएगा।
सर, अगर क्योंकि इस बार तीन पार्टियों तीन तीनों पार्टियों का गठबंधन है, क्या मान के चले कि ये जो संकल्प पत्र होगा तीनों का एक ज्वाइंट?
हाँ, तीनों का ज्वाइंट होगा, ये एन डी ए का संकल्प पत्र होगा।
एक सर अंतिम सवाल मेरा, जिस तरीके से राहुल गांधी यहाँ पर पहुंचे, उन, उनकी तरफ से स्टेज पे ये कहा गया है जालंधर में कि महिलाओं को हम तवज्जो देंगे, उनके लिए अलग से मैनिफेस्टो होगा, तो ऐसे में बी जे पी क्या सोच?
नहीं, ये तो उनका तो खैर कहना ही है, हम तो कर रहे हैं जितना काम महिलाओं के लिए मोदी जी की सरकार ने किया। आप देखिए, मोदी जी की सारी योजनाओं के केंद्र में महिलाएं। अगर सिलेंडर मिला तो महिलाओं को, अगर शौचालय की सुविधा दी तो उस वो भी महिलाओं को देखते हुए दी, उनके खाते में पैसे डालना, उनके लिए बीमे की व्यवस्था करना, कन्या समृद्धि योजना, ऐसी अनेकों योजनाएं हमारी चल रही हैं। तो हमारी सरकार का तो फोकस ही महिला शक्ति पे है, महिलाओं के सशक्तिकरण पे है। पंजाब में भी पूरा फोकस रहेगा।
धन्यवाद सर। ये थे सुभाष शर्मा, बी जे पी के महासचिव, जिनकी तरफ से कहा जा रहा है कि अगर हम बात करें मैनिफेस्टो की पंजाब विधानसभा चुनाव को लेकर, बी जे पी, शिरोमणि अकाली दल संयुक्त और पंजाब लोक कांग्रेस का एक संयुक्त एन डी ए का संकल्प पत्र होगा और एक हफ्ते के भीतर इसे जारी कर दिया जाएगा, जिसमें महिलाओं को खासकर तवज्जो दी जाएगी। कैमरामैन गणेश के साथ नेटवर्क टेन के लिए CHANDIGARH से ईशा ठाकुर।